किसान भाइयों, जब जब प्याज का भाव बढ़ा, तब तब केंद्र सरकार ने प्याज के भावों को रोकने के लिए प्याज बाजार पर हस्तक्षेप किया है। तो मेरी आज सभी किसान भाइयों से विशेष अपील है कि आप इस जो मौजूदा सरकार है उसके बारे में क्या सोचते हैं और क्या सरकार ने ये जो डिसीजन लिया है पूरे साल प्याज में 40 परसेंट कभी ड्यूटी लगा दी, कभी एमएपी लगा दी, तो क्या इस साल सरकार ने प्याज किसानों के साथ अच्छा किया है या फिर नहीं, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपकी जो प्रतिक्रिया होगी सरकार के प्रति, सरकार के विचारों के प्रति, उसको भी आप कमेंट करके बताएं, जिससे कि मुझे ये पता लगे कि आखिर किसान सरकार के फैसले से संतुष्ट है या फिर नहीं। क्योंकि किसान भाइयों, सरकार ने इस साल कहीं ना कहीं किसानों को सिर्फ छलने का काम किया। जब एक बार प्याज का भाव बढ़ा, जब किसान को 25-30 रुपये तक प्याज के भाव मिलने लगे, तब केंद्र सरकार ने आपातकालीन बैठक बुलाई और तुरंत रातों रात प्याज पर 40 परसेंट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी। कहीं ना कहीं प्याज के बाजार पर पूरी तरीके से हस्तक्षेप किया। लेकिन उसके बावजूद भी मामला धीरे धीरे ठंडा हुआ और 15-20 दिनों के बाद वापस बांग्लादेश को प्रतिदिन 200-250 ट्रक प्याज के निर्यात होने लगे, क्योंकि हर चीज़ का एक वैकल्पिक रास्ता भी होता है। तो जितने भी हमारे एक्सपोर्टर हैं वो 40 परसेंट बिना ड्यूटी के ही प्याज का एक्सपोर्ट करने लगे, जिससे लगातार एक्सपोर्ट बढ़ता गया। प्रतिदिन 200, 250, 300 ट्रक भी प्याज की एक्सपोर्ट होने लगे। फिर जैसे जैसे निर्यात बढ़ने लगी, फिर देखा गया कि हमारे देश में प्याज की कमी होने लगी, जो प्याज का स्टॉक है वो धीरे धीरे कम होने लगा, किस जो प्याज का रेट है वो एक एकाएक बढ़ते गए और भावों में लगातार तेज़ी बनती गई। उसके बाद जब 50 से लेकर 60 रुपये तक मार्केट पहुंच गया, तब सरकार ने एक दाव और खेल दिया और प्याज पर 800 डॉलर प्रति मैट्रिक टन का निर्यात मूल्य घोषित कर दिया, एमईपी, मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस, यानी कि सड़सठ रुपये, सिक्सटी सेवन रुपीज़, इससे कम में प्याज का एक्सपोर्ट नहीं होगा। लेकिन किसान भाइयों, ये खबर भी पूरी तरीके से फर्जी निकली। क्यों? इसके पीछे मैं आपको अभी कारण बताता हूँ। क्योंकि बांग्लादेश को इस समय प्याज का जो एक्सपोर्ट हुआ है, वैसे कल तो बॉर्डर बंद था, कल शुक्रवार को हमेशा बंद रहती है बॉर्डर, लेकिन जो पिछले दिन गुरुवार को जो एक्सपोर्ट हुआ था उस भावों में काफ़ी ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिली है। लगभग लगभग बॉर्डर पर भी 10 से लेकर 15 रुपए की गिरावट देखने को मिली है। किसान भाइयों, नासिक का जो प्याज है वो मात्र तिरपन रुपये से लेकर साठ रुपये में एक्सपोर्ट किया गया है। तो यहाँ पर जो सरकार की जो फैसला थी कि सड़सठ रुपये की कम दर से निर्यात नहीं होगा, तो ये खबर भी बिल्कुल झूठी निकली है। अब किसान भाइयों, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि केंद्र सरकार का ये जो फैसला लेती है वो धरातल पे काम करता भी है या फिर नहीं, या सिर्फ ये हवा हवाई फैसले लेती है और किसानों को गुमराह करती है। क्योंकि मैंने बार बार कहा है, हमेशा अगर तेज़ी की हवा फैलती है तो वो भी बहुत तेज़ से फैलती है और जब हवा मंदी की फैल जाए वो भी काफ़ी तेज़ी से फैलती है। और आखिर हुआ भी वही, जब मंडियों में तेज़ी आ रही थी तो प्याज के भाव एकाएक किसी दिन हज़ार रुपये बढ़ गए, किसी दिन पाँच रुपये, दस रुपये प्रतिदिन तेज़ी आ रही थी। लेकिन जैसे ही मंदी चालू हुई, धड़ाम से मार्केट फिर वापस वहीं आ गया। लेकिन आज भी जो मंडियों में भाव चल रहे हैं, इन रेटों में हमारे किसान भाइयों को बिक्री करनी चाहिए। काफ़ी लोग बोल रहे हैं अभी प्याज रोक लो, तो किसान भाई मैं ऐसा कभी नहीं कहूँगा कि प्याज रोक लो, क्योंकि अब जो हमारा स्टॉक वाला प्याज है, गर्मी वाला प्याज, उसका समय भी काफ़ी नज़दीक आ चुका है। किन्हीं किन्हीं किसान भाइयों का प्याज उगने भी लगा है, क्योंकि ठंडा मौसम हो चुका है, ठंड के मौसम में प्याज जल्दी उगना चालू हो जाता है। इसलिए अपने प्याज की बिक्री को धीरे धीरे करके इन्हीं रेटों पर करते रहें, क्योंकि आगे उम्मीद तो लग रहे हैं बढ़ने के, लेकिन ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि जब भाव बढ़ने की बारी आएगी तब नया प्याज भी कहीं ना कहीं प्रेशर डालेगा। इस समय किसान भाइयों अलवर हो गया, खैरथल हो गया, या फिर गुजरात का गोंदल इलाका हो गया, कर्नाटक, कोल्हापुर, तमाम ऐसे नए प्याज के बेल्ट हैं जिनसे धीरे धीरे आवकें बढ़ेगी। दीपावली के बाद कहीं ना कहीं अलवर और जो खैरथल का नया प्याज है उसकी आवक काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। साथ ही साथ एमपी में भी जो नए लाल नासिक प्याज है उसकी भी आवक बढ़ेगी। अभी तो छुटपुट मंडियों में आ रही है, चाहे इंदौर मंडी हो, शाजापुर मंडी हो, छुटपुट नए प्याज की आवक होने लगी है, लेकिन दीपावली के बाद थोड़ी सी आवक बढ़ना शुरू हो जाएगी, लेकिन ज़्यादा भी आवक नहीं बढ़ेगी, इसलिए घबराएं नहीं। बाकी आगे त्यौहारी सीजन है तो कहीं ना कहीं थोड़े से प्याज में हमको तेज़ी देखने को मिल सकती है। किसान भाइयों कल शाजापुर की मंडी में एकाएक आवक काफ़ी कम हुई, मात्र चार से पाँच हज़ार कट्टों की आवक रही कल मंडी में, और भावों में कल सौ से लेकर दो सौ रुपये हमें टाइट देखने को मिले हैं। तो मैंने आपको शुरू में ही कहा था, किसी भी फसल में आवक और डिमांड और सप्लाई, ये तीन चीज़ें ही महत्वपूर्ण रखती है। अगर मार्केट में डिमांड है किसी चीज़ की और उसकी सप्लाई कम है तो उसके भाव बढ़ने में टाइम नहीं लगता है। लेकिन अगर किसी चीज़ की सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो फिर उस चीज़ का भाव गिरने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। सारा खेल डिमांड और सप्लाई का है। इस समय किसान भाइयों जैसे ही केंद्र सरकार ने बैठक बुलाई और एमएपी लागू किया प्याज पर, किसानों के अंदर एक घबराहट सी पैदा हो गई। किसानों को लगने लगा अब हमारा प्याज काफ़ी सस्ता बिकेगा, मंदा बिकेगा। इस कारण से एक साथ किसानों ने सभी मंडियां भर दी, चाहे इंदौर की मंडी हो, शाजापुर हो, रतलाम हो, और वही आवक जो भरी उससे आज भी मंडियां में बैलेंस का भरमार पड़ा हुआ है। चाहे आप आज़ादपुर मंडी ले लीजिए, कोई सा भी मंडी ले लीजिए, सभी मंडियों में बैलेंस की इस समय भरमार पड़ी हुई है और जब तक बैलेंस क्लियर नहीं होगा तब तक भावों में तेज़ी आनी मुश्किल है। इसीलिए मैंने किसानों को बस कहा है कि केंद्र सरकार जब भी कुछ फैसला लेती है, बड़ा फैसला, तो उससे हमारे किसानों को तो नुकसान होता ही है, साथ ही साथ उस फैसले का कोई पालन नहीं किया जाता है, बस हवा हवाई एक बात हो जाती है और किसान भाई भी गुमराह हो जाते हैं। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि आप अपनी समझदारी से काम लें, क्योंकि आज जितने भी प्रिंट मीडिया है, सोशल मीडिया है, मीडिया चैनल्स है, गोदी मीडिया, इन पे भरोसा करना अब काफ़ी मुश्किल हो चुका है। क्योंकि जब प्याज किसान का फेंकता है, रोडों पे किसान को प्याज फेंकना पड़ता है, किसान का प्याज पाँच रुपये, दस रुपये किलो बिकता है, तब तो ये खबर नहीं छापते हैं। लेकिन जैसे ही प्याज के भाव किसान को अच्छे मिलने लगते हैं, तब इनके पेट में दर्द होने लगती है। तो इनसे भी थोड़ी दूरी बना कर रहे हैं। बाकी रह गई बात इस समय जो गिरावट चल रही है मंडियों में, उसके पीछे का भी मैं आपको कारण बताता हूँ। किसान भाइयों, तेज़ी आती है उसका भी मैं आपको कारण बताता हूँ, गिरावट आई है इसमें मंदी चल रही है उसका भी मैं आपको कारण बताऊंगा। अब किसान भाइयों, सबसे पहले तो मंडियों में आवक भरी गई, जिससे कि बैलेंस क्लियर नहीं हो पाया। अभी भी एपीएमसी जितनी बड़ी बड़ी मंडियां हैं उनमें बैलेंस की कतार लगी हुई है, फड़ों पे भी काफ़ी माल कट्टे उतरे हुए हैं, इस कारण से भाव नहीं चढ़ रहे हैं। और किसान भाई, एक सबसे बड़ा जो कारण है वो है नेफेड और एनसीसीएफ। अपना जो माल है वो खुदरा बाज़ारों में पच्चीस रुपये किलो की दर से पूरे देश के विभिन्न जो बड़े बड़े मेन मेन सिटी है, शहर है, उनमें अपने प्याज पच्चीस रुपये किलो की दर से उपभोक्ताओं को दे रही है दो किलो के पैक में, जिससे कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी प्याज की जो लेवाली है, डिमांड है, ग्राहकी है, वो थोड़ी हमें बाज़ारों में कम देखने को मिल रही है। क्योंकि जो अमीर वाले लोग हैं उनको तो पच्चीस रुपये किलो की दर से प्याज भी मिल रहा है, लेकिन जितने भी हमारे ग्रामीण भाई हैं जो गाँवों में निवास करते हैं, मध्यम वर्गीय या लघु वर्गीय जो परिवार हैं, उनको तो आज भी प्याज चालीस पचास रुपये खुदरा बाज़ारों से ही लेना पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं सरकार जो है वो अमीरों को ही फ़ायदा पहुंचा रही है, ना कि गरीबों को। और किसान भाइयों, कई लोग ये बात करते हैं कि सरकार के लिए जो मुद्दा है वो गरीबी है, बेरोजगारी है, ये मुद्दा और ये मुद्दा हमेशा रहेगी, क्योंकि अगर गरीबी को हटा दिया जाए तो फिर सरकार के पास तो चुनाव लड़ने के लिए कोई मुद्दा ही नहीं बचेगा। तो इसलिए गरीबी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। जब भी सरकार आपके पास वोट लेने के लिए आएगी तो रैलियों में वो ये ज़रूर कहेगी कि हम गरीबी हटाएंगे। अगर गरीबी को आज ही हटा दिया जाए तो फिर उनके लिए तो चुनाव में मुद्दा रहेगा ही नहीं। इसीलिए किसान भाइयों, जितनी भी राजनीतिक पार्टियां होती है वो सिर्फ अपने वोट बैंक के लिए काम करती है, वो कभी भी किसान हित के लिए काम नहीं करती है। इस बात को आप गांठ बांध लें, क्योंकि मैं लगातार नौ दस साल से ये देखते आ रहा हूँ कि कोई सा भी सरकार आ जाए, चाहे वो बीजेपी की सरकार आ जाए, कांग्रेस की सरकार आ जाए या कोई भी लोकल पार्टी की सरकार आ जाए, वो किसानों के लिए कुछ नहीं सोचती है। दस तरह की योजनाएं लाएगी, लेकिन कोई भी योजना उसकी सफल नहीं होती है। धरातल धरातल पर सभी योजनाएं उसकी फ्लॉप हो जाती है। इसीलिए इन खबरों का खंडन करें, अपनी बुद्धि विवेक से अपने फसल को उगाएं और उसे बेचें। किसी की बहकावे में आने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो किसान भाई, आज की वीडियो में यह थी महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।